देखी कॉंग्रेस इंडिया गड़बंदन में समाजवादी पार्टी के खाते में ये सीट गई है रामपुर की जो गड़बंदन का कंडिडेट आएगा उसको कांग्रेस पूरी निष्ठा के साथ में चुनाव लड़ाएगी और मुझे पूरी आशा है कि वो चुनाव जीत गड़बंदन का 100% कंडिडेट जीतना चाहिए और जो गड़बंदन का कंडिडेट होगा उसको कांग्रेस पार्टी के तमाम लोग मिलकर चुनाव लड़ाएंगे और वो इंशालला जीतेगा क्या मुद्दे वे देखिए मुद्दे सबसे पहला मुद्दा तो रामपूर में बेरोजगारी का है और रामपूर से हट कर जो पूरा इंडिया लेविल पर भी अगर देखा जाए तो बेरोजगारी में मुद् एकनॉमिकल पोजिशन खराब है पूरे देश की तो ये तमाम मुद्दे हैं कि जिस पर जनता जो है वो वोड़ देगी और बदलाओ की तरफ रुज़ान है जनता का जो रुज़ान आ रहे हैं जो हम देख रहे हैं घंशान सिंग लोदी जी को टिकिट हुआ है और वो एक चुनाओ जीते भी थे रामपूर से लेकिन वो चुनाओ कैसे हुआ था वो तमाम लोग जानते हैं और घंशान सिंग लोदी जो हैं वो पहले आजमखां की पार्टी में थे अब भाजपा में हैं और आगे वो कहां रहेंगे ये भी कुछ कहां नहीं जा सकता तो चुनाओ जो होगा वो जाहिर सी बात है गड़बंदन के कंडिडेट से होगा जो इंडिया गडबंदन का कंडिडेट आएगा उससे चुनाओ होगा और मैं समझता हूं चुनाओ बिल्कुल उसमें आरपार की लड़ाई होगी और इंडिया गडबंदन का कंडिडेट बिल्कुल जी सकती थी या थी लेकिन अब तो कॉंग्रेस का कंडिडेट लड़ी नहीं रहा है अब तो गड़बंदन का कंडिडेट लगा तो जो हाई कमान के के साथ गड़बंदन का कंडिडेट लड़ेगा और जीतेगा भी आप किस तरन से कंडिडेट लड़ाए जाएगा जीतेंगे इसलिए के कंडिडेस ने भी इस जो तो रामपूर की सीट है, साथ लोक सभा की, उसे कॉंग्रेस ने लगबग साथ बार जीता है, और समाजवादी पार्टी ने भी तीन बार जीता है, तो मैं समझता हूं कि पूरी तरह इंडिया गडबंदन की दावेदारी रहेगी सीट पे और ये सीट जीती भी मानी जाएग हुआ झालाव बार जीता है, तो मैं समाजवादी तीन बार जीता है, तो मैं समाजवारी पारे सीटारी पारे सब्सक्यांवारी टीन अवयरे इंड है।